नमस्कार। कोरोना महामारी के दौरान कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने दिन रात करके जनता के बीच जाकर लोगों की मदद की। आज हमारे साथ हैं कोरोना महामारी से जनता के हीरो बनकर निकले भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सर, आज आपको ऑक्सीजन मैन के रूप में जाना जाता है, तो ये जो नाम है ये आपके पार्टी के कार्यकर्ताओं ने दिया या फिर जनता ने दिया?
देखिए, मैं कांग्रेस कार्यकर्ता हूँ, मैं कोई ऑक्सीजन मैन हूँ, ये जो कौन दिया है इसमें मैं नहीं जाना चाहता हूँ। मैं एक कांग्रेस कार्यकर्ता हूँ, इतना ही बोलना चाहता हूँ।
तो सर, अ, अभी जो कोरोना की दूसरी लहर थी, पूरे देश में बहुत ही भयावह स्थिति थी, तो आपने और आपके संगठन भारतीय युवा कांग्रेस ने, चाहे वो ऑक्सीजन हो, चाहे हॉस्पिटल हो, चाहे ट्रांसपोर्ट हो, एक बेहतरीन काम किया है, पूरे देश में उसकी तारीफ हो रही है। तो इसकी शुरुआत करने में कुछ परेशानी आई आपको?
देखिए, ये मार्च सात तारीख आज भी मेरे को याद है, जो यूथ कांग्रेस का जो नेशनल एग्जीक्यूटिव हुआ, वो यूथ कांग्रेस का हाईएस्ट बॉडी होता है, उसमें सारे प्रदेश का अध्यक्ष और नेशनल ऑफिस बेरर मिलके कुछ ऐसे डिसीजन तय होता है, आने वाला छः महीने हमारा रोड मैप क्या रहेगा। उसी मीटिंग में आदरणीय हमारा नेता राहुल गांधी जी, कृष्णा अल्लावरू जी, तमाम लोग मिलके ऐसे ही छः महीने का रोड मैप तय करा था। उसमें राहुल जी ने जो भी हम लोग ने डिसीजन लिया था रेजोल्यूशन पास करने का पहले, अब सारे राजनीतिक प्रोग्राम बंद कर दो, वेव टू आने वाला है, तो सारा आप लोग ने एनर्जी इस पे डालो, जो वेव वन पे आप लोग ने काम किया उसे बड़ी लेवल पे काम करने का उन राहुल जी ने जो आदेश दिया। हज़ार लोगों का हमने जो टीम बनाया, जो कोरोना वॉरियर्स को बनाया, यूथ कांग्रेस का सारे प्रदेश डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, प्रदेश पदाधिकारी, विधानसभा ऑफिस पर सबको मिलके एक टीम बनाया। बट टीम बनाया तो बनाया, हमने क्या करना है, किस तरीके के काम करना है पता हम लोग को ये नहीं था। क्यों? जब तक मेडिकल इमरजेंसी स्टार्ट नहीं हुआ, ये एकदम में मेडिकल इमरजेंसी स्टार्ट हुआ, कुछ डॉक्टर से बात किया, राहुल जी भी कुछ डॉक्टर से बात करवाया हम लोग को, उस पर प्लाज्मा का निकल के आया, और कुछ सरकार ने जो आठ महीने जो गैप था उस समय में कोई ऐसा ऑक्सीजन बेड हो, वेंटिलेटर बेड हो, इस तरीके के कोई इन लोग ने बढ़ाने का काम इन लोग ने सरकार ने सोच नहीं किया था। साथ में जो कहीं ना कहीं इंजेक्शन हो और वैक्सीनेशन हो, तमाम चीज़ें, ऑक्सीजन हो, सारे एक्सपोर्ट इन लोग ने।
यानी जितने भी काम हैं ये आपने अपने जो निजी कांटेक्ट हो या फिर पार्टी के सहयोग से किया, सरकार की तरफ से कोई उस तरह का सहयोग नहीं मिला?
सरकार ने कोई ऐसे हम लोग को मदद नहीं किया, सरकार ने तंग करने के अलावा और कुछ नहीं किया। सारे हमारा कार्यकर्ता सब लोग ने मिलके हम हमारा पार्टी ये सी का सारे जनरल सेक्रेटरीज, पीसीसी प्रेसिडेंट, सब यूथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सब लोग ने मिलके हम लोग कर रहे थे। और आटे एट ए टाइम इस तरीके का लोग का भी बहुत बड़ी लेवल पे रिक्वेस्ट आया, तब हमने थोड़ा फाइनेंस का दिक्कत थी, हमने पब्लिक में जाए। ऐसे बहुत सारा तमाम लोगों ने आगे आके भारतीय युवा कांग्रेस को उन लोग ने डोनेट किया, उसी पैसे से हम लोग ने चलाने का काम किया।
तो आपके जो काम है उसकी राजनीति के अलावा जो आम लोग हैं, चाहे वो बॉलीवुड हो चाहे बिजनेस क्लास हो, एक बहुत ऊंचे लेवल पर आपकी पहचान बनी है। अब सर सवाल ये है कि आपके अलावा कुछ एक दो और नेता हैं अन्य दलों के, उन्होंने भी काम किया है, तो जनता से भी सवाल उठे या फिर सरकार की तरफ से भी ये सवाल उठा कि इन लोगों को मदद कौन कर रहा है, और आपके ऊपर तो जांच भी बिठाई गई, तो आपके संसाधन कहाँ से मिले?
देखिए, मैं सबसे पहले सारे प्रदेश अध्यक्ष और नेशनल ऑफिस बेरर और सारे कार्यकर्ता को धन्यवाद करना चाहता हूँ। हर तरीके का सब लोग मिल के एक पहले हमारा लेवल पे जो मदद करना और जो पब्लिक का जो कंट्रीब्यूशन आया वो सारे लेके, और हमने लोगों को किस समय में क्या ज़रूरत था, एक प्लान, एक होमवर्क बनाया था हमने, टीम अलग अलग बनाए थे। जो हॉस्पिटल में बेड आइडेंटिफाई करेगा उसके लिए अलग टीम था, वो टोटल ओनली दिल्ली, वो पूरा देश में कश्मीर से कन्याकुमारी में कौन सा हॉस्पिटल में कितना बेड अवेलेबल है, ऑक्सीजन बेड अवेलेबल है, कितना वेंटिलेटर है, कितना कोविड हॉस्पिटल है, इस तरीके का एक टीम आइडेंटिफाई कर रहा था। साइमल्टेनियसली दूसरा है किसको मेडिसिन का ज़रूरत है, वो मेडिसिन का ही वो लोग ने कोऑर्डिनेट करा था। दूसरा वैक्सीनेशन है, एनरोल कराने का था, इन लोग का ऐप आया था, उसमें वैक्सीन एनरोल करने का काम।
यानी जो एक जांच बैठाई गई, एक दावा भी किया गया कि आपके पास संसाधन कहाँ से आ रहे हैं, तो वो एक तरह से उसको हम कह सकते हैं कि वो प्रोपेगेंडा था।
नहीं, सरकार ने वो तरफ से बहुत दबाव आया कि ये आप लोग के पास ऑक्सीजन सिलेंडर, इतने सिलेंडर कहाँ से है? तो ऑक्सीजन सिलेंडर एक बार किसी व्यक्ति को डालने के बाद किसी व्यक्ति को दो घंटा ज़रूरत पड़े, किसी को एक दिन, दो दिन, तीन दिन, इस तरीके के ज़रूरत, उसके बाद में उसको सैनिटाइज करके रिफिल करके उसी को दूसरे पेशेंट को देता था। भारतीय युवा कांग्रेस दुनिया का सबसे बड़ा युवा ऑर्गेनाइजेशन है।
उस युवा ऑर्गेनाइजेशन में तमाम डॉक्टर से, तमाम लोगों का परिवार में हॉस्पिटल से, तमाम लोगों ने, सक्षम लोग हैं, तमाम लोग ने इस तरीके का काम लगातार करते हैं। ये भारतीय युवा कांग्रेस कांग्रेस पार्टी का परंपरा है, लोगों को सेवा करना। वो लोग ने कहाँ से लाया, हर चीज़ का हमने जो भी हम लोग का पास हम लोग ने रिपोर्ट हमको कहाँ से आया, कौन डोनेट किया था, यूथ कांग्रेस का कार्यकर्ता का कि, किसका था, कौन से हॉस्पिटल से लाया, तमाम चीज़ें हमने सरकार को सारे सबमिट किया, सरकार को भी समझ में आ गया।
सर, आप कर्नाटक से आते हैं और एक बिल्कुल साधारण परिवार से हैं, तो दिल्ली में रह के काम करना और ख़ासकर एक पार्टी के हेड के रूप में, तो कोई परेशानी हुई भाषा संबंधी या फिर कार्यकर्ताओं से जुड़ने से? क्योंकि पूरा डेमोग्राफी की बात करें तो बिल्कुल अलग है।
आपने बिल्कुल सही कह रहा है। मेरा जैसे एक साधारण परिवार से आता हूँ, एक साधारण कार्यकर्ता हूँ, और मेरे जैसे इस कार्यकर्ता को इतनी बड़ी लेवल का पद हम सोच नहीं सकते, हम सपने भी नहीं सोच सकते। वो राहुल गांधी जी ने मेरे ऊपर विश्वास रखे और मौका दिया। हम सारे एक टीम और एक परिवार जैसे सारे लोग मिलके इस तरीके का काम। भाषा जब मैं आया थोड़ा भाषा मेरे को बहुत दिक्कत है हुआ, बट काम करने के लिए भाषा का दिक्कत नहीं होता है, तो इच्छा होना चाहिए, भावना को समझना चाहिए कार्यकर्ता।
नहीं सर, एक राजनीति में धारणा है कि साधारण परिवार का कोई भी शख्स है उसको इस पद पे बहुत जाने में टाइम लगता है या फिर संभव नहीं लगता, जैसा एक पब्लिक के अंदर माहौल है। तो आपने जो कर्नाटक से दिल्ली का सफ़र तय किया तो उसमें कोई परेशानी या फिर उसके बारे में?
ना, परेशानी तो स, स, सब फील्ड में रहता है। जो भी कुछ अचीव करना चाह जाता है बीच में बहुत सारा परेशानी आता है, बट हम लोग को वो जो हेम रहता है हम लोग का, उसको पहुँचने का हम लोग के माइंडसेट रहना, काम के अल्टरनेट कुछ नहीं है। आप काम करेगा उसका अल्टरनेट कुछ नहीं है। हम ज़्यादा फोकस काम के ऊपर फोकस किया, आइडियोलॉजी के ऊपर फोकस किया, और आपने एक बार फील्ड में खुद हम उतरेगा, एज ए मेरा पोस्ट को मैं जस्टिस देना है, मैं खुद फील्ड में उतरेगा तो सारे हमारा नीचे का लोग है वो लोग भी सड़क पे उतर के काम करने का काम किया।
सर, राहुल गांधी की बात करें तो उन्होंने भी दिल्ली में रेप पीड़िता के माता-पिता का फ़ोटो ट्विटर पे पोस्ट किया, एनसीपीसीआर ने एक्शन लिया और ट्विटर ने उनके अकाउंट को होल्ड किया। तो आपको लगता है कि राजनीतिक दलों को इन मुद्दों पे थोड़ी संवेदना रखनी चाहिए या कहीं ना कहीं कोई गलती हुई है पार्टी से?
नहीं, इसमें ट्विटर इंडिया ने बलात्कारियों के सामने, सरकार के सामने घुटने टेकने का काम किया है। आप देख सकते हैं दो तारीख इनका शेड्यूल कास्ट कमीशन है, उनका सारी टीम जाती है, उसका ऑफिशियल पोस्ट डालती है, तब ट्विटर को सरकार को आपत्ति नहीं रहता है। तीन तारीख को जो अंजू बाला जाती है, पूर्व संसद है बीजेपी का, उस कमीशन का मेंबर है, शेड्यूल कास्ट का कमीशन का मेंबर है, वो तीन तारीख को पोस्ट फोट पोस्ट करती है ट्विटर पे, ना ट्विटर को आपत्ति है ना सरकार को आपत्ति है। जो चार तारीख राहुल जी जाते हैं, तब राहुल गांधी जी ने जाके पोस्ट करते हैं, तब इन सारे को आपत्ति है। तो चीज़ नौ साल के बच्ची है, किस तरीके की उस बच्ची के साथ अत्याचार हुआ, उसके बाद बिना माँ बाप को पता चले जलाने का कोशिश किया, ये कहीं ना कहीं बहुत दुखी का बात है। तो हमेशा राहुल गांधी जी पीड़ित परिवार के साथ खड़े रहने का सोचता है कांग्रेस पार्टी, बट ये हमेशा बलात्कारी के साथ खड़े रहने का, क्यों बलात्कारी को सपोर्ट कर रहे हैं? उसको उसको का उसके ऊपर कार्रवाई जाँच होना चाहिए, उसको सज़ा मिलना चाहिए, इस तरीके का ये होना। तो तमाम युवा कांग्रेस कार्य कांग्रेस कार्यकर्ता इस मुद्दे को उठाया, सबका अकाउंट ब्लॉक करने का काम कोशिश किया है। तो सरकार का इशारे से ये सारी चीज़ हो रहा है। जब सरकार ने इनको नोटिस दिया, हम हम कांग्रेस सारे ट्विटर को हमने सपोर्ट किया था, तो इनको नोटिस दिया, जब इनको दबाव में लाया, पहले इन लोग ने ईडी को दबाव में ले लिया, सीबीआई को ले लिया, इनकम टैक्स को ले लिया, फेसबुक को ले लिया, अभी ट्विटर को भी इन लोग
अभी आपने शायद ट्विटर के मुख्यालय के बाहर प्रदर्शन भी किया है।
हमने ट्विटर को जगाने का काम, तो इस तरीके का दबाव में आना नहीं है। नरेंद्र मोदी से ट्विटर, नरेंद्र मोदी से डरो मत, हम ये बात कहने वहाँ गए थे।
सर, महिला आरक्षण की बात करें तो कांग्रेस उसके पक्ष में है। आप भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो अगर संगठन की बात की जाए तो क्या आपके संगठन में महिलाओं के लिए कोई आरक्षण का प्रावधान है या उनके लिए सीटें रिजर्व हैं?
आ, आपको पता है राजीव गांधी जी के समय में लोकल बॉडी चुनाव में महिला को आरक्षण राजीव गांधी जी ने दिया था। उसके बाद में राजीव राहुल गांधी, सोनिया गांधी जी ने लोकसभा में भी 33 परसेंट लाने का बहुत सारा तैयारी हो गया था, तब सरकार बदल गया। भारतीय युवा कांग्रेस में राहुल गांधी जी के आदेश अनुसार 33 परसेंट महिला को दुनिया में सबसे ऐसे पहला डिसीजन कोई संगठन लिया है, वो भारतीय युवा कांग्रेस ने लिया है। 33 परसेंट हमारा नेशनल
यानी यहाँ पे तैंतीस फीसदी महिलाओं को आरक्षण है।
हमने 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 दे दिया है। इसको स्टेट लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल में भी हमने इम्प्लीमेंट और विधानसभा लेवल में भी इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं।
यानी राजनीतिक दलों को खुद पहल करनी पड़ेगी, जो लोग, जो राजनीतिक दल इस चीज़ को लागू नहीं कर पा रहे।
हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी हमारा एक साल हो गया तो मौका दे के, अभी ये डेढ़ साल हो गया, अभी अगला स्लॉट में भी हमने इसको लगातार प्रदेश और डिस्ट्रिक्ट लेवल और विधानसभा लेवल तक भी लेके जाएंगे, इन लोगों को मौका देना।
नेतृत्व की बात करें कांग्रेस के तो एक लंबे समय से एक ऊहापोह की स्थिति है कि अध्यक्ष पद पे कोई विचार विमर्श या फिर एक राय नहीं बन पा रही। आपको लगता है कि राहुल गांधी को अब जिम्मेदारी संभाल लेनी चाहिए या फिर नए अध्यक्ष को जो भी चुनाव है उसको जल्द से जल्द करना चाहिए?
राहुल गांधी जी ही इस देश को बचा सकते हैं, इस नेशन को बना, बचा सकते हैं, इस डेमोक्रेसी को ब-, बचा सकते हैं। हमेशा सड़क से लेके संसद तक कोई एक व्यक्ति लड़ा है, ही लड़ा है लगातार। अब जो भी जानलेवा नोटबंदी हो, गब्बर सिंह टैक्स हो, लैंड एक्विजिशन हो, इस कोरोना महामारी में 12 फरवरी को सरकार को जगाने का काम हो, हर लेवल में जो अभी चीनी ने लोग ने सीमा में अंदर घुस रहे हैं तब का लेके जीडीपी गिर रहा है, सबसे ज़्यादा जो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ चुका है, जो देश में अत्याचार बढ़ रहे हैं, हर विषय पे कोई व्यक्ति आवाज़ उठाता है वो राहुल गांधी जी है। वो राहुल गांधी जी एक विजनरी लीडर है, इस देश को अच्छी तरह से समझा है, इस देश को विकास देखना चाहता है। तो इन लोग ने क्या किया, इन लोग ने अच्छे दिन के बात किया, अच्छे दिन, अच्छे दिन का भाव आपको पता है, पेट्रोल डीजल सिलेंडर क्या रेट बढ़ चुका है, हाँ। और साथ साथ में इन लोग ने 15 लाख का बात किया था, सबके खाते में काला धन आएगा, 15 लाख आएगा। तो अभी स्विस बैंक में सबसे ज़्यादा काला, काला धन बढ़ गया इनके 8 साल में। हाँ, सरकार उसके बारे में कहना, बात करने को तैयार नहीं। देश का अन्नदाता किसान सड़क पे 8 महीने में लगातार बैठा है, उस अन्नदाता के बारे में सोच नहीं सकते। हजारों किसान का मौत हो गया, शहीद हुआ है, तो उसके बारे में बात करने को तैयार नहीं है कि ये, ये सरकार, मीन ये सरकार को किसी के बारे में सोच नहीं है। कोई एक फील्ड में कोई एक व्यक्ति बताए सरकार ने ऐसे अच्छा काम किया है करके। अब सरकार किस तरीके का मिसमैनेजमेंट हुआ, लाखों लोग जो मर गया है कोरोना, कोरोना से थोड़ी मरे हैं लोग। लोग को सही समय में ऑक्सीजन नहीं मिला तभी मरा, लोग को सही समय से वेंटिलेटर मिला नहीं है, सही समय में इंजेक्शन नहीं मिला, लोग इससे मरा है, मिसमैनेजमेंट से मरा है। आपको पता है इतने बड़ी आबादी देश है ये, तो वैक्सीनेशन क्यों आप लोग ने एक्सपोर्ट कर दिया, क्या ज़रूरत थी? जो रेमडेसिविर इंजेक्शन एक्सपोर्ट करने का काम क्यों किया, हाँ, क्या ज़रूरत थी? मीन्स ये जासूसी करना क्या है? जासूसी कर, जासूसी किस किस को जासूसी कर रहे हैं? बी एस एफ एट का बात सुन रहे हैं, सीबीआई का बात सुन रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट जज का बात सुन रहे हैं, पत्रकार का जो इनके राइफल चौकीदार चोर है, इनका राइफल का बारे में जो स्टोरी ब्रेक किया था उसका बात सुन रहे हैं। और राहुल गांधी जी, हमारा नेता राहुल गांधी जी, वो भी चुनाव के पहले 19 जो लोकसभा चुनाव के पहले आप बात सुने, आज तक ये लोग बता नहीं पा रहे हैं। आपने इसराइल कंपनी पेगासस को आप लोग ने ये किसने परमिशन दिया? दो ही लोग दे सकते हैं, एक वो मिनिस्टर और एक प्रधानमंत्री। दोनों अभी तक उस बात को मानने को तैयार। ठीक है, आप दोनों नहीं दिया तो बता दो ना, जांच करा दो, जांच करा दो। वो भी एक एक ये करना है, पूरा देश में हजारों लोग के ऊपर इन लोग ने जासूसी किया है। ये पहली बार सुनने मिल रहा है।
सर, अब एक लास्ट सवाल कि आपका भारतीय युवा कांग्रेस का ऑफिस संसद के बिल्कुल नज़दीक है। पिछले कई सालों से आप लगातार धरने प्रदर्शन कर रहे हो किसानों के मुद्दे पर, पेगासस के मुद्दे पर, महंगाई के मुद्दे पर। आपको लगता है कि सरकार पे इस चीज़ों का असर होगा?
सरकार तो ये गूंगे बेरे निकम्मे सरकार है, इसको असर पड़े ना पड़े, जनता को असर पड़ रहा है। इस देश का जनता परेशान है, इस देश का जनता इस सरकार का तेल निकालने के लिए तैयार है। इस सरकार को उखाड़ के फेंकने के लिए जनता ने तय कर चुका है।
सर, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।